नमस्कार मित्रों, आज एक कविता का पाठ करूंगा। कविता का शीर्षक है पथ की पहचान और इसके कवि हैं डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन। तो कविता प्रारंभ करते हैं। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। पुस्तकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी, हाल इसका ज्ञात होता है न औरों की जबानी। अनगिनत राही गए इस राह से उनका पता क्या, पर गए कुछ लोग इस पर छोड़ पैरों की निशानी। यह निशानी मूक होकर भी बहुत कुछ बोलती है, खोल इसका अर्थ पंथी पंथ का अनुमान कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। यह बुरा है या कि अच्छा, व्यर्थ दिन इस पर बिताना। यह बुरा है या कि अच्छा, व्यर्थ दिन इस पर बिताना। जब असंभव छोड़ यह पथ दूसरे पर पग बढ़ाना। तू इससे तू इसे अच्छा समझ, यात्रा सरल इससे बनेगी। सोच मत केवल तुझे ही, यह पड़ा मन में बिठाना। हर सफल पंथी यही विश्वास ले इस पर पड़ा है, तू इसी पर आज अपने चित्त का अवधान कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। है अनिश्चित किस जगह पर सरितगिरी गहवर मिलेंगे, है अनिश्चित किस जगह पर सरितगिरी गहवर मिलेंगे। है अनिश्चित किस जगह पर बागवन सुंदर मिलेंगे। किस जगह यात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिश्चित, किस जगह यात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिश्चित। है अनिश्चित कब सुमन कब कंटकों के सर मिलेंगे, कौन सहसा छूट जाएंगे मिलेंगे कौन सहसा। या पड़े कुछ भी रुकेगा, या पड़े कुछ भी रुकेगा तू ना ऐसी आन कर ले। या पड़े कुछ भी रुकेगा तू ना ऐसी आन कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। कौन कहता है कि स्वप्नों को न आने दे हृदय में, कौन कहता है कि स्वप्नों को न आने दे हृदय में। देखते सब हैं इन्हें अपनी उम्र अपने समय में। और तू कर यत्न भी तो मिल नहीं सकती सफलता, और तू कर यत्न भी तो मिल नहीं सकती सफलता। ये उदय होते ये उदय होते लिए कुछ दे नैनों के नीले में, ये उदय होते लिए कुछ दे नैनों के नीले में। किंतु जग के पंथ पर यदि स्वप्न दो तो सत्य दो सो, किंतु जग के पंथ पर यदि स्वप्न दो स्वप्न दो तो सत्य दो सो, स्वप्न पर ही मुग्ध मत हो, सत्य का भी ज्ञान कर ले। स्वप्न पर ही मुग्ध मत हो, सत्य का भी ज्ञान कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। स्वप्न आता स्वर्ग का, दीर्घ कोरकों में दीप्ति आती। स्वप्न आता स्वर्ग का, दीर्घ कोरकों में दीप्ति आती। पंख लग जाते पगों को, पंख लग जाते पगों को, ललकती उन्मुक्त छाती। रास्ते का एक कांटा पाँव का दिल चीर देता। रास्ते का एक कांटा पाँव का दिल चीर देता। रक्त की दो बूंद गिरती, एक दुनिया डूब जाती। रक्त की दो बूंद गिरती, एक दुनिया डूब जाती। आँख में हो स्वर्ग लेकिन पाँव पृथ्वी पर टिके हो। आँख में हो स्वर्ग लेकिन पाँव पृथ्वी पर टिके हो। कंटकों की इस अनोखी सीख का सम्मान कर ले। कंटकों की इस अनोखी सीख का सम्मान कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। धन्यवाद।